तो दोस्तों आप लोगों ने Manoj Dey का तो नाम सुना ही होगा। इनका एक बहुत बड़ा यूट्यूब चैनल है Manoj Dey नाम से, जिस पर कम से कम तीन मिलियन यानी कि तीस लाख के आसपास सब्सक्राइबर है। और ये अपने यूट्यूब चैनल से इस समय लाखों रुपए कमा रहे हैं। इनके पास अच्छा खासा घर है, महंगी महंगी गाड़ी है इनके पास, कम से कम महंगे महंगे चार पाँच फोन चलाते हैं। तो इस समय यूट्यूब से कम से कम चार से पाँच लाख रुपए महीना कमा रहे होंगे, चार क्या दस लाख रुपए महीना कमा रहे होंगे। तो इतना बड़ा इनका चैनल होने के बावजूद Manoj Dey ने छोटे क्रिएटर के साथ बहुत ही गलत किया है, यानी कि छोटे यूट्यूबरों के साथ बहुत ही गलत किया है। तो इतना बड़ा आदमी आखिर ऐसा काम कैसे कर सकता है? जब मुझे इस बारे में पता चला ना तो मैं तो एकदम शौक हो गया कि आखिर इतना बड़ा आदमी, लाखों कमाने वाला आदमी, महंगी महंगी गाड़ी से घूमने वाला आदमी टुच्चा काम कैसे कर सकता है। Manoj Dey ने क्या किया, आखिर कौन सी बात है, सारी चीजें आपको वीडियो में देखने को मिलेंगी। इसलिए मेरी वीडियो को आपको पूरा देखना और ध्यान से देखना है, क्योंकि वीडियो में आपको सारी सच्चाई पता चल जाएगी कि आखिर बात क्या है। मेरा नाम है सूरज यादव, आपका स्वागत है मेरे चैनल सूरज यादव पर। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने देखिए स्क्रीनशॉट लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मैंने जो स्क्रीनशॉट लगाया वो Manoj Dey का मेल है, यानी कि Manoj Dey ने किसी को मेल किया था, ठीक है। तो उससे मैंने स्क्रीनशॉट मंगा लिया है। तो यहाँ पर आप, जैसा आप लोग देख ही रहे हैं कि हम Manoj Dey की जीमेल आईडी से मेल किया गया है, देख रहे हैं आप लोग साफ साफ यहाँ पर Manoj Dey लिखा है। तो Manoj Dey की आईडी से एक मेल आया हुआ था एक भाई को, ठीक है। क्या मेल आया है मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले लिखा है, आज से मैं अपने यूट्यूब चैनल पर प्रमोशन स्टार्ट किया हूँ। अच्छी बात है, हम लोग के बारे में भी किसी ने सोचा, हम जैसे छोटे क्रिएटर को भी कोई सोच रहा है, कोई अगर प्रमोट कर देगा तो अच्छी बात है, तो, तो बहुत ही अच्छी बात है, तारीफ की बात है। ये आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए आगे लिखा है, हमारी टीम ने आपके चैनल को सिलेक्ट किया है। बहुत अच्छी बात है, अगर हमारी टीम ने आपके चैनल को सिलेक्ट कर लिया है, यानी कि हमारे चैनल को प्रमोट किया जाएगा, तो ये भी बहुत अच्छी बात है, बहुत सही। इसके बाद आगे लिखा है, इसमें वही यूट्यूबर सेलेक्ट होंगे जिनके यूट्यूब चैनल पर अभी तक वन के सब्सक्राइबर और चार हज़ार वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हुआ है। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी तक होता क्या है कि बड़े-बड़े यूट्यूबरों को ही प्रमोट किया जाता है। जैसे आप लोग सुने होंगे नाम जोश टॉक, जोश टॉक वाले करते क्या है, बड़े-बड़े लोगों को बुलाते हैं, यानी कि जो फेमस लोग हैं, जो ऑलरेडी अच्छा खासा कमा रहे हैं, उन्हीं लोगों को बुलाते हैं, छोटे लोगों को कभी नहीं बुलाते। तो ये भाई ने जो कहा है कि मैं छोटे यूट्यूबर को ही बुलाएंगे, तो, तो बहुत अच्छी बात है। अब हम जैसे जो छोटे क्रिएटर हैं वो भी प्रमोट हो सकेंगे, क्योंकि इतना बड़ा चैनल जब किसी को प्रमोट करेगा तो उसका चैनल तो ग्रो हो ही जाएगा। तो यहाँ तक भी बहुत बढ़िया था, ठीक है। अब देखते हैं आगे। उसके बाद यहाँ पर लिखा है, मैं अपने वीडियो के टाइटल में आपके चैनल का नाम एट the rate mention करूंगा और आपके वीडियो का लिंक अपने कम्युनिटी में पोस्ट करूंगा। ये भी बहुत बढ़िया बात है। अगर किसी बड़े यूट्यूब के टाइटल में मेरा नाम आ जाएगा, उसके बाद मेरे चैनल का लिंक अगर वो अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देगा, तो इससे मुझे अच्छी खासी ऑडियंस मिल जाएगी, मेरा चैनल बूस्ट हो जाएगा, मेरे चैनल में व्यूज आने लगे, सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे एकदम से, मेरा चैनल वहीं से ग्रो हो जाएगा। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही बढ़िया बात है। यहाँ तक भी मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी, यहाँ तक भी मैंने कहा एकदम सही है, तो बहुत अच्छा है। उसके बाद आगे देखिए, उसके बाद लिखा है, इसमें आपको एक छोटा सा अमाउंट फीस के रूप में पे करना होगा, जो कि ओनली रुपये पाँच हज़ार है। तो जब मैंने ये पढ़ा ना, तब मैं एकदम शौक हो गया कि आखिर Manoj Dey लाखों कमाने वाला आदमी ये टुच्चा काम कैसे कर सकता है।
पाँच हज़ार रुपये आखिर कैसे मांग सकता है छोटे यूट्यूबर को, छोटे क्रिएटर से आखिर पाँच हज़ार रुपये कैसे मांग सकता है? क्योंकि Manoj Dey ने भी अपना एक नया चैनल स्टार्ट किया। अगर आप लोग Manoj Dey को जानते होंगे तो उन्होंने अपना एक सेकंड चैनल स्टार्ट किया है Manoj Dey पॉडकास्ट नाम से, जहाँ पर वो पॉडकास्ट करेगा कि लोगों को बुलाएगा और उनके चैनल को प्रमोट करेगा। तो यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन जब मैंने ये ये मेल पढ़ा ना पाँच हज़ार वाली बात, तब मेरे मन में डाउट आया कि यार ये Manoj Dey आखिर ऐसा काम कैसे कर सकता है? इतना बड़ा यूट्यूब चैनल है उसका, इतना बड़ा आदमी है, लाखों रुपए कमा रहा है, आखिर अपनी वो फेस वैल्यू को गिराएगा इतने छोटे से काम के लिए? उसका तो रेपुटेशन खराब हो जाएगा, उसकी तो रेपुटेशन डाउन हो जाएगी, उसकी तो इज्जत डाउन हो जाएगी अगर ऐसा काम करेगा। तो जब मैंने ये मेल पढ़ा ना पाँच हज़ार रुपये वाला, तब मेरे मन में डाउट आया कि आखिर बात सच्चाई क्या है, आखिर असलियत क्या है। क्योंकि यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट भी सीधे सीधे दे रखा है, यहाँ पर देखिए यूनियन बैंक को दे रखा है, आखिर अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड सब कुछ दे रखा है। तो यहाँ पर तो देखिए जो मेल आया देखने में लग रहा है प्रॉपर लग रहा है कि आखिर Manoj Dey ने ही भेजा है। तो मेल देख के तो आप कोई नहीं कह सकता कि Manoj Dey ने भेजा है। तो जब ये मैंने मेल पढ़ा ना पाँच हज़ार रुपये वाला, तब मेरे मन में डाउट आया कि आखिर बात की सच्चाई क्या है। तब मैंने Manoj Dey की जीमेल आईडी जो सर्च की, वहाँ पर मैंने देखा जाके कि Manoj Dey की बिजनेस आईडी सेम ऐसी ही है, यानी कि सेम ऐसा ही था। तो मैंने सोचा यार Manoj Dey आखिर ऐसा काम कैसे कर सकता है यार, मेरा तो मन में डाउट वैसे का वैसे चल ही रहा था, क्योंकि वहां पर जब मैंने देखा तो मुझे तो कोई दिक्कत नहीं लगी। मैंने कहा सही में यार Manoj Dey हो सकता है। तो एक टाइम के लिए तो मुझे भी लगा कि यार Manoj Dey ऐसा कैसे कर सकता है यार, आखिर Manoj Dey ने मेल किया है, Manoj Dey की आईडी से मेल आया, इतना बड़ा आदमी मेल कर रहा है और वहां पर पाँच हज़ार रुपये अमाउंट मांग रहा है, तो ये कैसे हो सकता है। तो एक सेकंड के लिए तो मैं भी असलियत मान ही गया था कि आखिर ये Manoj Dey ही है, लेकिन मेरे मन से डाउट गया नहीं। डाउट इसलिए नहीं गया क्योंकि लाखों रुपए कमाने वाला आदमी छोटे से काम के लिए अपनी फेस वैल्यू नहीं डाउन करेगा। तो उसके बाद मैंने फिर से उसकी जीमेल आईडी अच्छे से सर्च करी, उसकी जीमेल आईडी को अच्छे से एक एक स्पेलिंग मैच करी, उसके बाद मैंने इसकी एक एक स्पेलिंग मैच करी, तब जाके मुझे सच्चाई पता चला। तो आइए मैं आपको दिखाता हूं कि असलियत क्या है। जब, जब मैं इसकी जीमेल आईडी पे गया ना, तो वहां मैंने इसकी जीमेल आईडी पे देखी, तो देखने में तो आप नहीं बता सकते हो कि ये किसकी जीमेल आईडी, क्योंकि Manoj Dey business at the rate Gmail dot com और Manoj Dey business दोनों सेम ही लग रही, तो देखने में तो आप लोग नहीं बता पाओगे, यहीं पर आप गलती कर बैठोगे। तो इसीलिए आपको बहुत ही ध्यान से मेरी वीडियो देखना है, क्योंकि आज से आप लोग सतर्क हो जाओगे मेरी इस वीडियो को देख के। तो जब मैंने इसकी जीमेल आईडी देखी ना, तो यहाँ पर Manoj Dey तक तो ठीक था, उसके बाद बिजनेस में यहाँ पर एन की जगह यू है, तो यहाँ पर इसकी गलती पकड़ी गई। जब मैंने ये देखा ना, तब मैं समझ गया कि ये फ्रॉड है, ये फर्जी है, क्योंकि जो Manoj Dey की जीमेल आईडी है ना, वहां पर बिजनेस की स्पेलिंग सेम है, Manoj Dey business at the rate Gmail dot com, और यहाँ पर Manoj Dey तक तो ठीक है, लेकिन बिजनेस में एन की जगह यू कर दिया गया है। तो इस तरह जब मैंने इसको देखा ना, तब मैंने सच्चाई पकड़ी कि ये गलती है, तो ये जो मेल है फर्जी है, यानी कि ये फर्जी मेल है। तो इसलिए अगर आप लोग भी मेरी इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो आप लोग सतर्क हो जाओ। अगर आप लोग का भी यूट्यूब चैनल है और आप लोग भी अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करना चाहते हो ना, तो अगर आप लोग के पास भी ऐसा ही कोई Manoj Dey के नाम से कोई मेल आता है या कोई आपके पास ऐसा कोई मैसेज आता है, तो पहले अच्छे से आपको रिसर्च करना है, पहले आपको अच्छे से जानना है कि सच्चाई क्या है। बिना जाने बिना समझे कुछ भी मत कर देना, नहीं इन भाई की तरह आप भी रोगे, बाद में अमाउंट तो पे कर दोगे, उसके बाद कहोगे कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया, ये हो गया, वो हो गया। इसलिए आज की वीडियो मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, ताकि आप लोग को कुछ सीख मिल सके। क्योंकि यहाँ पर जैसा आप लोग देख रहे हैं किस तरह से फ्रॉड किया जाता है, सब कुछ सेम टू सेम वैसा ही बनाया गया, एकदम प्रोफेशनल, लेकिन देखने से नहीं पता चल रहा कि कौन है। लेकिन जब आप ध्यान से दिमाग लगा के शांति से सोचोगे ना, तब आपको पता चलेगा कि सच्चाई क्या है। जैसा यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं, एक सेकंड के लिए तो मैं भी एकदम परेशान हो गया था कि आखिर Manoj Dey ऐसा कैसे कर सकता है, लेकिन जब मैंने अच्छे से देखा ना, तब पता चला कि ये फ्रॉड है, फर्जी है। तो इसलिए अगर आप लोग जो मेरी ऑडियंस जो ये वीडियो देख रही है ना, तो उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग को भी अपना यूट्यूब चैनल ग्रो करना है, अपना यूट्यूब चैनल बढ़ाना है ना, तो आपको किसी के प्रमोशन के सहारे नहीं बैठना है, किसी के प्रमोशन की आड़ में आपको नहीं बैठना है। कोई आएगा मेरे चैनल को प्रमोट कर देगा, मेरे चैनल को बढ़ा देगा, ग्रो कर देगा, मेरे व्यूज सब्सक्राइबर सब ला के दे देगा, तो ऐसा मत सोचना। अगर आपको अपना चैनल ग्रो करना है ना, तो आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी, आपको खुद एक्सपीरियंस गेन करना पड़ेगा, आपको खुद सीखना पड़ेगा। टाइम टू टाइम आप जैसे जैसे इस पर टाइम दोगे ना, यूट्यूब पर जैसे जैसे टाइम दोगे, आप धीरे धीरे एक्सपीरियंस गेन करते जाओगे, धीरे धीरे आप मेहनत करते जाओगे, तो आपको सारी चीजें पता चलती जाएंगी यूट्यूब में। तो धीरे धीरे जैसे आप टाइम दोगे ना, तो आपका चैनल खुद पे खुद अपने आप ऑटोमेटिकली बूस्ट हो जाएगा, आपके सब्सक्राइबर व्यूज अच्छे खासे बढ़ आएंगे और आप लोग भी अच्छा खासा यूट्यूब से पैसा कमाने लगोगे। इसलिए आप लोग को भी किसी के प्रमोशन के सहारे नहीं बैठना है, नहीं तो आप लोग भी ऐसे गलती कर बैठोगे, फिर आप लोग के साथ भी फ्रॉड हो जाएगा, फिर आप लोग बैठ के रहोगे कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो इसलिए जो भी मेरी ऑडियंस देख रही तो उनको मैं यही बताना चाहूँगा कि आज की वीडियो से आपको कुछ सीखना चाहिए और हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करना है। कोई भी आपको ऐसा कोई मेल या कोई भी कॉन्टैक्ट ऐसा कुछ आता है तो आपको सोच समझ के अच्छे से डिसीजन लेना है कि आखिर करना क्या है। तो यही कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैंने सोचा आप लोग को दे देता हूँ, क्योंकि इतना बड़ा आदमी इतना गलत काम कर ही नहीं सकता। तो ये जो मेल है बिल्कुल फर्जी है, फर्जी मेल है। Manoj Dey जैसा बड़ा आदमी, लाखों कमाने वाला आदमी ऐसा टुच्चा काम तो कभी कर ही नहीं सकता है। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर आज की वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो मेरी वीडियो के बाद लाइक जरूर करिएगा, और अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे मेरी नई वीडियो आप तक पहुंच सके, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो आप लोग के लिए बनाता रहता हूँ। तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं किसी और नए टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।